जय हिंद। देखिए दोस्तों, आज लाइट नहीं है, इसलिए मैं आज आपको इस कॉपी कॉलम के माध्यम से इस वीडियो को बता रहा हूँ। सीजन ऐसा चल रहा है कि आजकल एक से बढ़कर एक शानदार कंपनियों के दमदार डिविडेंड और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आ रहे हैं, बोनस भी आ रहे हैं, तो वीडियो बनाना भी ज़रूरी है, तो इसलिए कोई बात नहीं। चलिए आज इस कॉपी कॉलम के माध्यम से समझते हैं। इस वीडियो में हम लोग jubilant food works कंपनी के बारे में बात करेंगे। यह कंपनी फूड सर्विस कंपनी है। आपने जोमेटो और डोमिनोज पिज्ज़ा का नाम सुना होगा। यह कंपनी उन दोनों ही कंपनियों की पेरेंट कंपनी है। बात करते हैं इसका मार्केट कैप की। मार्केट कैप है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पचास करोड़ रुपया। मार्केट कैप के लिहाज से ये कंपनी काफ़ी बड़ी है। शेयर प्राइस है तैंतीस सौ एक रुपया और ये हाई लगा चुका है पैंतालीस सौ नब्बे रुपये का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक अब तक आया है। बात करें इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की, तो दो फरवरी दो हज़ार बाईस ईस्वी को इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इसी मीटिंग में कंपनी ने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं। साथ में स्टॉक को जो आपके पास शेयर है उसको स्प्लिट करने की बात कही है, अर्थात एक अनुपात पाँच के रेशियो में। अर्थात यदि आपके पास इस कंपनी के एक शेयर है तो पाँच शेयर हो जाएंगे, दस शेयर हैं तो पचास शेयर हो जाएंगे, एक सौ शेयर हैं तो पाँच सौ शेयर हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आप इस स्टॉक स्प्लिट का मतलब समझ पा रहे होंगे। चलिए दोस्तों, अब क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजों पर बात करते हैं। सारे फिगर्स करोड़ में हैं और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट को दर्शाने के लिए मैंने यह तीन कॉलम बनाया है। इस कॉलम में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे बताए गए हैं। यह कॉलम पिछले, पिछले क्वार्टर यानी कि क्वार्टर टू के नतीजों के लिए बना है और यह जो कॉलम है यह पिछले साल के क्वार्टर थ्री के नतीजों को दर्शाने के लिए बनाया गया है। क्वार्टर थ्री में कंपनी का रेवेन्यू एक बारह सौ इक्कीस करोड़ का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ ग्यारह सौ पच्चीस करोड़ का था। और अगर साल भर पहले देखें तो साल भर पहले इस कंपनी का रेवेन्यू दस सौ पचासी करोड़ के आसपास हुआ करता था। तो हमने देखा कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। अब अगर खर्चे की बात करें तो क्वार्टर थ्री में कंपनी ने दस सौ चालीस करोड़ रुपए खर्च किए हैं। वहीं क्वार्टर टू में कंपनी ने सिर्फ नौ सौ तिरसठ करोड़ तथा साल भर पहले कंपनी ने नौ सौ बीस करोड़ रुपए ही खर्च किए थे। तो हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है, कंपनी के खर्चे भी वैसे वैसे ही बढ़े हैं। अब बात करते हैं पी ए टी, इसका फुल फॉर्म होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जिसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि ये टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है। तो क्वार्टर थ्री में कंपनी का मुनाफा एक सौ तैंतीस करोड़ का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ एक सौ बीस करोड़ का हुआ था। और अगर साल भर पहले का बात करें तो साल भर पहले कंपनी को एक सौ चौबीस करोड़ का मुनाफा प्राप्त हुआ था। तो क्वार्टरली स्तर पर भी और सालाना स्तर पर भी इस बार कंपनी का मुनाफा बढ़ा है। अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें, E P S, E P S यानी कि एक शेयर पर कितना रुपया बढ़ा, इसको अर्निंग पर शेयर कहते हैं। तो क्वार्टर थ्री में दस रुपया चौदह पैसा का अर्निंग पर शेयर हुआ है, अर्थात एक शेयर पर दस रुपये चौदह पैसा बढ़े हैं तीन माह में। क्वार्टर टू में यह नौ रुपया ग्यारह पैसा था और साल भर पहले नौ रुपया इकतालीस पैसा के आसपास हुआ करता था। तो हमने देखा कि कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी सालाना स्तर पर और क्वार्टरली स्तर पर इस बार बढ़ा है। ओवरऑल बात करें तो दोस्तों कंपनी का रेवेन्यू, मुनाफा, अर्निंग पर शेयर हर एक चीज़ बढ़ा है। इसका मतलब कंपनी ग्रो कर रही है। और मुझे पर्सनली इस कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी पसंद आता है, क्योंकि जिस सेक्टर की यह कंपनी है उसमें काफ़ी आगे निकल चुकी है और आने वाले समय में इसका डिमांड और ज़्यादा बढ़ने वाला है।
तो मुझे यह कंपनी और कंपनी का बिजनेस मॉडल बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मेरे पास इस कंपनी के शेयर है और मैंने इसको होल्ड किया हुआ है। अगर आप भी इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं तो एक सही समय देकर बाई कर लें, लेकिन लॉन्ग टर्म को उद्देश्य से। लॉन्ग टर्म में कंपनी काफ़ी मल्टीबैगर बनते हुए दिखाई देगी। अभी देखिए जिसके पास इस कंपनी के एक शेयर हैं उनको पाँच शेयर हो जाएंगे। सोचिए कितना ज़्यादा मुनाफा होने वाला है इस कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए, और फ्यूचर में कंपनी डिविडेंड भी देने वाली है तो उससे भी मुनाफा ही होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, जो मैंने जो बताया आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो हमसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।